हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Comic Fan पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं डोगा का एक रोमांचक कॉमिक जिसमें उसके जीवन का रहस्य खुलने वाला है। Kyo Phenka Kude Per का दूसरा भाग। दुबई राव और खुड़े तुम्हें मेरी मौत का नहीं, तुम्हारी मौत का पैगाम देकर गए हैं बेवकूफ़ों। च्यूम च्यूम पूरे हॉस्पिटल में हड़कंप सा मच गया था, मगर डोगा को इस हड़कंप से कोई मतलब नहीं था। कब तक तू खेलेगा मुझसे ये चोर सिपाही का गेम दुबई राव, किसी दिन तो आएगा तेरा सीना मेरी गोली के सामने। लेकिन फिलहाल मुझे देखना होगा कि I C U seven five three eight five slash D D U number case पर किसका नाम है और ये शख्स कहाँ पर रहता है। हाँ ये रहा, पर ये तो नहीं, नहीं ये नहीं हो सकता, यह केस नंबर तो दुबई राव का है। भगदड़ की आवाज़ों ने डोगा को भी वहाँ से फ़ौरन ही निकलने पर मजबूर कर दिया। डोगा हॉस्पिटल से तो निकल आया था, लेकिन अपने विचारों के झंझावात से बाहर नहीं आ पाया था। मेरा डीएनए दुबई राव से कैसे मैच कर गया? दुबई राव जो एक खतरनाक हत्यारा है, अंडरवर्ल्ड का बादशाह है, मुजरिम दुबई राव जिसके पीछे पूरी मुंबई पुलिस लगी है, एक अपराधी दुबई राव का डीएनए मेरे डीएनए से मैच क्यों कर गया? क्या दुबई राव से मेरा खून का रिश्ता है? मैंने पढ़ा है कि एक ही माँ बाप की संतानों के डीएनए आपस में मिल सकते हैं, तो क्या दुबई राव और मेरे माँ बाप एक ही हैं? डोगा ठिठका, वापस पलटा और धाएं धाएं। नहीं, ये नहीं हो सकता, ये झूठ है, ये झूठ है, क्योंकि अगर दुबई मेरा भाई है तो उसके भाई मुंबई राव और बाबू राव भी मेरे भाई थे, जिन्हें मैंने ख़त्म कर दिया। हत्यारों के परिवार का खून डोगा, अपने भाइयों का हत्यारा डोगा। उफ, कहीं मैं भी तो हत्यारा नहीं, मैं जो कर रहा हूँ वो भी तो हत्याएं नहीं, कहीं मैं भी तो मुजरिम नहीं। सूरज ने एक तरह, तरह तूफान की तरह अदरक चाचा के कमरे में प्रवेश किया। अदरक चाचा, अदरक चाचा, आओ सूरज, क्या बात है, क्या हुआ? सूरज व्यग्र भाव से अदरक चाचा को सब कुछ बताता चला गया। अदरक चाचा गंभीर हो उठे। सूरज, तू हत्यारा नहीं है, तू मुजरिम नहीं है, मगर ये हालात कुदरत ने पैदा किए हैं। कुदरत चाहती है कि तू अपने परिवार का पता लगाए, अपने माँ बाप का पता लगाए, और ये पता लगाने की पहली सीढ़ी है दुबई राव, क्योंकि दुबई राव ही तुम्हें बता सकता है कि उसका डीएनए तुम्हारे डीएनए से क्यों मिलता है। मतलब कि शायद वो तुम्हें तुम्हारे माँ बाप तक पहुंचा दे। सूरज का स्वर सहसा ही कठोर हो गया। मेरे माँ बाप, भाई बहन, सारे रिश्ते आप पर आकर ख़त्म हो जाते हैं अदरक चाचा। कुछ देर के लिए बहक गया था मैं, जो इन सब बातों ने मुझे परेशान कर दिया था। दुबई राव और मैं एक ही बाप की औलाद है तो क्या हुआ करे।
वो अपराधी है तो हुआ करे। मुझे कुदरत के पैदा किए हालात के इन चक्रव्यूह में नहीं फंसना है अदरक चाचा। मुझे नहीं पता लगाना कि मेरे माँ बाप कौन है। शायद तू डर गया है बेटे। अपराध से न जुड़ा हो। तू अपने अतीत से डरकर भाग रहा है सूरज। मगर याद रख, यह ज़रूरी नहीं कि औलादे अपराधी हों तो उनके माँ बाप भी अपराधी हो। अगर ऐसा होता तो तू अपराध के खिलाफ ना लड़ रहा होता, क्योंकि तू भी उन्हीं माँ बाप की औलाद है। भूल गया अपना बचपन, जब तू मेरी गोद में सिर रखकर रोया करता था और मुझसे कहा करता था कि तू गटर की पैदाइश है। सब तुझे कुत्ते का बच्चा और कचरा पेटी कहते हैं। कुदरत के काम को चुनौती मत दे सूरज। कुदरत के कामों का समय नियत होता है। कब, किस समय, किसको, किससे मिलाना है या बिछुड़वाना है, ये सब कुदरत की बातें हैं। और मुझे तेरे माँ बाप मिल जाएँगे और तुझे तेरे माँ बाप मिल जाएँगे तो तेरा प्यार मेरे लिए, मेरा प्यार तेरे लिए कम नहीं हो जाएगा। ठीक है अदरक चाचा, ठीक है, मैं पता लगाऊँगा। बरसों से जो एक सवाल मेरे सीने के ज्वालामुखी में लावे की तरह खोल रहा है, शायद वक्त आ गया है कि अब मैं उसे फूटकर बाहर आ जाने दूँ। कुत्ते का बच्चा या गटर की पैदाइश, भले ही दुनिया की नज़रों में मैं कुछ भी सही, मगर कम से कम खुद को तो बता पाऊँगा कि डोगा गटर की पैदाइश नहीं है, वो कुत्ते का बच्चा नहीं है, कचरा पेटी नहीं है वो। आमीन, खुदा खैर करे। दुबई राव जैसे लोगों पर कहर करे। डोगा बिल्ली की तरह आकर हमारा रास्ता काट जाता है और हम एक कदम और आगे बढ़ने के बजाय दो कदम और पीछे हट जाते हैं। हाँ, ये ठीक है कि ऐसा हो रहा है खुड़े, पर अब ऐसा नहीं होगा। सूर्या इस बार भले ही बच गया, पर मैं उसके सहित इस पूरे चौधरी खानदान को डोगा के लिए चारे के रूप में इस्तेमाल करूँगा। और जानते हो चारा क्या होता है? जो मछली को फांसने के लिए कांटे में लगा जाता है। हाँ, और चारे का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि मछली उसे खा जाती है। इससे चारा तो ख़त्म होता ही है, मछली भी शिकारी के कांटे में फंस जाती है, जिसे शिकारी जैसे चाहे चीर फाड़ सकता है। ज़्यादा समझदारी की ऐसी बातें मेरी समझ में नहीं आती। मुझे तो ये बताओ भाई कि अब आगे क्या करना है। फ़िलहाल डोगा जैसी मछली को फांसने के लिए मैं चौधरी खानदान के दूसरे चारे भानु का प्रयोग करूँगा। उसे मेरे फार्म हाउस के अस्तबल में खींच लाओ। ठीक है भाई, ये काम मुश्किल नहीं। डोगा के दिमाग पर अतीत की धूल की जो परत चढ़ चुकी थी, उसे साफ करने के लिए उसे ज़रूरत थी दुबई राव की। दुबई राव का पता मुझे एक शख्स बता सकता है और वो है भानु, जिसके कभी अंडरवर्ल्ड से रिश्ते रहे हैं। शायद अपने काले अतीत में उसने कभी दुबई राव या उसके किसी आदमी की भी कोई झूठी मेडिकल रिपोर्ट बनाकर उसकी मदद की हो। भानु थोड़ी देर में हॉस्पिटल से बाहर आ जाएगा।
कूड़े को भी उसी पल का इंतज़ार था। भानु थोड़ी देर में अपनी ड्यूटी पूरी करके बाहर आएगा और अपनी कार में घर जाएगा। ये भानु की कार है। मैं चाहता हूँ कि तुम दोनों उस वक्त कार में ही रहो, ताकि भानु को कुछ भी सोचने या समझने का अवसर ना मिले। क्लिक। किसी भी दूसरी गड़बड़ को संभालने के लिए मैं बाकी आदमियों के साथ पार्किंग के बाहर रहूँगा। भानु ठीक समय पर कार में पहुँचा तो डोगा तुम? हाँ, कार में बैठो, मुझे तुमसे एक काम है। खूड़े ने कार आती देखी। ये क्या, कार में डोगा कहाँ से आ गया और मेरे आदमी कहाँ गए? भानु, मुझे दुबई राव की तलाश है। वही दुबई राव जो तुम्हारे भाई की उस हालत के लिए जिम्मेदार है। समझा, डोगा के डर से वो दोनों कार की सीट के नीचे छुप गए होंगे। लानत है अंडरवर्ल्ड पर, जिसकी पतलून डोगा ने ढीली कर रखी है। डोगा, इस मामले में मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता, तो फिर कार रोक दो, क्योंकि तुमने तो मेरी मदद कर दी है। क्या मतलब डोगा? मतलब अभी थोड़ी देर में पता चल जाएगा। बम बम, ये आवाज़ें तो पिछली सीट के नीचे से आ रही है। सीट के नीचे कौन घुसा हुआ है? उफ, ये दोनों निसंदेह दुबई राव के आदमी हैं, जो शायद तुम्हें किडनैप करने के इरादे से कार में छुप कर बैठे थे। और तुम दोनों घबराओ मत, मैंने बम सिर्फ नीचे गिराया है, उसका सेफ्टी पिन नहीं निकाला है, और बिना सेफ्टी पिन निकाले वो फटेगा नहीं। धाड़। और अब जब इन पिस्तौल की नलियां मैं तुम्हारे मुंह से बाहर निकालूंगा तो उसके बाद तुम्हारे मुंह से सिर्फ मेरे प्रश्नों के जवाब ही निकलने चाहिए। डोगा का काम हो चुका था। डोगा के जाने के बाद मौका खूड़े भी नहीं चुका था। हिलना मत। अरे रे, कौन हो तुम? उफ, दुबई राव के आदमी, जिसकी बिल्डिंग बिल्डिंगों की बोली लगाई थी तुमने। खूड़े ने कार की पिछली सीट पर झांका तो उसे वहां दो लाशें दिखाई दे गई। डोगा, तुझे भी छोड़ेंगे नहीं, एक दिन तू भी हमारे हाथों से ही मरेगा। मरगड़े, गाड़ी चला। फिर घोड़ों को कोड़े लगाओ ताकि इसके शरीर के तीन टुकड़े हो जाएं। लेकिन भाई, तुमने डोगा का क्या इंतजाम किया है? वो आएगा ज़रूर। अगर वो हमारे ही घर में हमें शिकस्त देकर चला गया तो ये हमारे लिए डूब मरने की बात होगी। उसका इंतजाम मैंने कर दिया है खूड़े, घबरा मत, डोगा से मत घबरा। सड़ाक, घोड़ों पर और जोर से चाबुक बरसाओ कमबख्तो। आहा, धाएं धाएं। तुमने जितने बरसाने थे वो बरसा लिए, अब चाबुक बरसाने की बारी मेरी है। डोगा का हर फायर एक मौत है। च्यूम, उफ। डोगा का हर वार एक मौत है। साए साए, उफ। डोगा का आक्रमण खतरनाक है। हूँ। अपराध के खिलाफ उठा डोगा का हर कदम एक मौत है। आहा।
और मानवता के हक में उठा कदम, ज़िंदगी भी। धाएँ धाएँ, हूँ, हिन सब कुछ इतनी जल्दी जल्दी हुआ कि किसी को डोगा कुछ करता हुआ दिखाई नहीं पड़ा। दुबई राव चाहता तो ये गोलियाँ इसी वक्त तुम्हारी खोपड़ियों के आर पार कर डालता। तो फिर की क्यों नहीं? क्योंकि तुम्हें ज़िंदा रखने की फ़िलहाल मेरे पास एक ज़बरदस्त वजह है। तुमने मुझे भी गोली नहीं मारी। मेरा ज़िंदा रहना क्यों ज़रूरी है? खट। इसका जवाब मैं तुम्हें बाद में दूँगा। डोगा दुबई को कवर, कवर करके फार्म हाउस के अंदर ले आया। अब मैं तुम्हें बताता वो वजह बताता हूँ दुबई राव। वो वजह है मुझे जन्म देने वाले मेरे माँ बाप और सिर्फ़ तुम मुझे बता सकते हो कि वो कौन है कहाँ है। डोगा कहता रहा दुबई सुनता रहा। दुबई के चेहरे पर महान भाव उमड़ घुमड़ आए थे। अपराध का कट्टर दुश्मन डोगा, अपराध के प्रबल समर्थक दुबई राव का भाई, यकीन नहीं होता। भाई भाई पर पिस्तौल ताने क्यों खड़ा है? अब इस बारूदी दीवार को बीच में से हटा दे डोगा, क्योंकि अब दुबई तुझ पर वार नहीं करेगा। दो भाइयों को गंवा चुका हूँ, तीसरे को नहीं गंवा सकता। नहीं दुबई राव, खून के रिश्ते भी तेरे और मेरे बीच में खड़ी बारूद की इस दीवार को नहीं तोड़ सकते, क्योंकि बीच में फ़र्ज़ का अटूट अटूट कवच है। ओह, मैं तो भूल गया था कि यह कलयुग है, जहाँ भाई भाई का भी खून बहा सकता है। नहीं दुबई राव, अभी ये साबित नहीं हुआ कि तू मेरा भाई है। तेरा दिल भले ही गवाही ना दे, पर मेरा दिल तो चीख चीख कर ये गवाही दे रहा है कि तू मेरा भाई है डोगा। चल, पहले यही साबित कर दूँ कि तू मेरा भाई है। मुझे कहाँ ले जा रहा है? दुबई उसे जहाँ लाया, वो जगह एक गंदी चौल थी। तू मुझे इस चौल में क्यों लाया है दुबई? और कहाँ ले जाता? औलाद के कदम चलना शुरू करते हैं तो सारे रास्ते एक ही मंजिल पर पहुँचते हैं, जिसका नाम है माँ। तो, तो क्या ये तू फिर आ गया अपना मनहूस चेहरा लेकर यहाँ? मुझे पता है कि तू ये बक्सा खोलना चाहता है, पर मैं इसे तुझे नहीं खोलने दूँगी। जा दफ़ा हो जा यहाँ से। माँ, तू सुन, घबरा मत, मैं तेरा बक्सा खोलने नहीं आया। देख मैं किसे लाया हूँ। डोगा को, तेरे अपने खून को, तेरे बेटे को, तेरे सगे बेटे को। क्या अंट शंट बक रहा है करमजले? डोगा, ये मेरी माँ है, तेरी भी माँ है। नहीं, मैं किसी की माँ नहीं हूँ, मैं इस बक्से की माँ हूँ। ये मेरा बेटा है। और डोगा तो जैसे अब पलक उस औरत को देखे जा रहा था जो उसकी माँ थी। अभी तक तो माँ शब्द से परिचित ही परिचित था डोगा, आज पहली बार साक्षात उसे देख रहा था। पर डोगा ने अपने हृदय पर ममता को हावी न होने दिया था। क्या है इस बक्से में? पता नहीं, जब से होश संभाला है इसे ऐसे ही इस बक्से के लिए पागल देख रहा हूँ। इसमें क्या है कोई नहीं जानता।
कई बार मैंने बक्सा छीनने की कोशिश की तो ये शेरनी की तरह मुझ पर टूट पड़ी। फिर मैंने भी कोशिश करनी बंद कर दी। पर जिस तरह ये बक्से को अपना बच्चा बताती है और जिस तरह तुम मेरे भाई बनकर मुझे मिले हो, उससे मुझे लगता है कि इससे तुम्हारी बचपन की यादें तो नहीं जुड़ी। शायद ये बक्सा ही इसके पागल होने का कारण है। मुझे देखना होगा कि बक्से में क्या है। ऐसी हिमाकत न करना डोगा। अगर तुमने बक्से को छुआ भी तो ये कुछ भी कर सकती है, लेकिन बक्से को खोलकर तो देखना पड़ेगा। आज तक मैंने इसे ज़बरदस्ती खोलने की कभी कोशिश नहीं की, लेकिन अब करूँगा। दुबई ने डोगा को एक संकेत किया। डोगा उस संकेत को समझ गया था। माँ, ये तेरा बक्सा वाला बेटा ही है। कई साल पहले तुझसे बिछुड़ गया था, आज मुझे मिल गया तो मैं अपने साथ ले आया। डोगा, पूछ इससे, पूछना चाहता है, शायद इसे कुछ याद आ जाए। मुझे सिर्फ एक ही सवाल पूछना है। ये वो सवाल है जो नाक की तरह आज तक मेरे जहन को डस रहा है। मेरी ज़िंदगी पर कितना जहर उगला है इस सवाल ने। बारूद फन कर फटा है ये मेरी रग रग में। तड़प तड़प कर पूछा डोगा ने, बताओ Kyo Phenka Kude Per? याद करो, बताओ Kyo Phenka Kude Per? एक माँ अपने सीने पर छुरियाँ चला सकती है, पर अपनी कोख के जाय को कचरा पेटी में नहीं फेंक सकती। अगर वो ऐसा करती है तो वो माँ नहीं, राक्षसी है। बताओ Kyo Phenka Kude Per? अरे करमजले, मेरे बेटे को कहाँ ले जा रहा है? रुक जा शैतान। माँ दुबई के पीछे लपकी। बाहर सीढ़ियों पर माँ की चीखें गूंज उठी। डोगा झपटकर बाहर आ गया। आह माँ, ओह नहीं, ये मर गई डोगा, ये मर गई। डोगा का चेहरा भाव शून्य था। माँ और बाप की मौत से पैदा होने वाली भावनाएं तो उसके चेहरे पर प्रकट भी नहीं हुई थी। इसकी मौत का जिम्मेदार ये बक्सा है। बक्से में एक नवजात शिशु के बहुत पुराने से कपड़े हैं। ये तस्वीर और पत्र किसके हैं? अगर इस तस्वीर की उम्र 25-30 बरस बढ़ा दी जाए तो जहन में जो तस्वीर बनेगी वो जस्टिस चौधरी की होनी चाहिए। निसंदेह ये वही है डोगा। पर माँ के बक्से में जस्टिस चौधरी की फ़ोटो क्या कर रही है? मैं तो सोच रहा था कि ये तुम्हारे पिता की तस्वीर होगी। मेरे पिता की तो एक विमान दुर्घटना में पाँच बरस पहले ही मौत हो चुकी है। डोगा, हो सकता है कि ये तुम्हारे पिता की तस्वीर हो। हो सकता है ये वो वजह हो जिसके कारण हमारी माँ पागल हो गई। डोगा ने वो पत्र पढ़ा। तुम एक जज हो तो ये मत समझना कि तुम मेरे पति की हत्या के गुनाह से बरी हो जाओगे। खून सिर चढ़कर बोलता है, ज़बरदस्ती मुझे हासिल करने की तुम्हारी चाह कभी पूरी नहीं होगी, क्योंकि मैंने तुमसे कभी प्रेम नहीं किया। मैं उस हत्या की चश्मदीद गवाह हूँ, लेकिन बावजूद इसके मैं तुम्हारे खिलाफ कभी नहीं दूंगी। पर मेरे बच्चे को वापस कर दो। मैं तुम्हें कुदरत की दी सज़ा के मिलने का इंतज़ार करूँगी। मेरा बच्चा मुझे दे दो। भड़क उठा दुबई। जवाब मिल गया होगा कि तुम्हें कूड़े पर किसने फेंका। जस्टिस चौधरी ने। इस पत्र से साफ़ लग रहा है कि वो माँ को माँ को चाहता था, पर माँ उसे नहीं। इसी ईर्ष्या में आकर ही उसने तुम्हारे पिता की हत्या कर दी और सजा से बचने के लिए वो तुम्हें उठा ले गया और फेंक दिया कूड़े पर। शायद किसी कारण से माँ ये पत्र चौधरी तक पहुँचा नहीं पाई होगी, लेकिन तुम्हारे गम से माँ कभी उभर नहीं पाई डोगा। इसकी दूसरी शादी कर दी गई होगी, पर वो धीरे धीरे पागल होती चली गई। इसके लिए जस्टिस चौधरी जिम्मेदार है। अपनी माँ को अग्नि देने से पहले मैं चौधरी के वजूद को चलाकर खाक कर दूँगा। नहीं, उसे सजा तुम नहीं दोगे। पहली बार किसी हिंसक भेड़िया की तरह गुर्राया था डोगा। उसे सजा मैं दूँगा, क्योंकि उसके पाप की सजा भी तो आज तक मैंने ही भुगती है। अपने माँ बाप के प्यार से आज तक वंचित मैं रहा हूँ। मैं तो आज तक अपने माँ बाप को ही वो वजह मानता रहा जिसके कारण मैं कुत्ते का बच्चा कहलाया। मुझे माफ़ करना माँ। तुम तीन चिताई तैयार करवाओ दुबई। माँ इस दुनिया से अकेली नहीं जाएगी, उसके साथ जाएगा जस्टिस चौधरी। मगर चिताई तीन क्यों, वो भी तुम्हें लौट कर बताऊँगा। फिर तीन चिताई तैयार करो, जल्दी करो, टोगा आता ही होगा चौधरी की लाश लेकर। घोड़े तक तब तक होश में आ गया था और दुबई उसे सब कुछ बताता चला गया था। मगर भाई तीन चिताएँ क्यों? ये बात तो डोगा ने तो मुझे नहीं बताई, पर मैं तो ये जानता हूँ कि वो तीसरी चिता मैं किसके लिए बनवा रहा हूँ। तुम तुम किसके लिए बनवा रहे हो? डोगा के लिए। तो डोगा के लिए? मैं, मैं समझा नहीं। दुबई ने ज़बरदस्त अट्टास लगाया। हाँ हाँ हाँ, मैंने तुझे कहा था ना खूड़े कि मैं चौधरी खानदान को डोगा के लिए चारे के रूप में प्रयोग करूँगा, क्योंकि चारे का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि चारा भी ख़त्म हो जाता है और मछली भी शिकारी के कांटे में आ फंसती है, जिसे वो जैसे चाहे चीर सकता है। और तूने ये कहा था कि ये बात तेरी समझ में नहीं आई। हाँ तो सुन, मैं डोगा का भाई नहीं हूँ। जो मरी है वो डोगा की माँ नहीं है। जो मिला है वो पत्र उसने नहीं लिखा। मेरी तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। तुझे याद है कूड़े, जब अस्पताल में डोगा से बचने के लिए हम एक कक्ष में घुस गए थे, ये डोगा कमबख्त इस वक्त यहाँ क्यों आया होगा? वहाँ रखे कंप्यूटर पर कुछ सिग्नल आ रहे थे, जिन्हें देखकर मैं और तुम भी चौंक पड़े थे। यह क्या हो रहा है भाई? कंप्यूटर स्क्रीन पर शराफत अली का नाम लिखा है और एक नंबर उसके आगे ब्लिंक हो रहा है। यह किसी पेशेंट का केस नंबर होगा। उस कंप्यूटर पर शराफत अली और उस केस नंबर के पेशेंट के खून व डीएनए की सारी रिपोर्ट्स मैच हो रही थी। शराफत अली डोगा है और ये रिपोर्ट्स बता रही है कि इस केस नंबर वाला पेशेंट डोगा का भाई है।
कंप्यूटर से छेड़छाड़ करते ही मैं समझ गया कि वहाँ क्या हो रहा है। डोगा की तलाश करने की मुहिम चल रही थी वहाँ। लेकिन उस केस नंबर वाला आदमी कम से कम डोगा नहीं था, क्योंकि डोगा मेरे हमले में घायल नहीं हुआ था, जबकि वो आदमी उस वक्त हॉस्पिटल में घायल पड़ा होना चाहिए। ये निश्चित रूप से कोई और आदमी था। तभी बाहर से खिड़की की ग्रिल कटने की आवाज़ सुनकर मैं समझ गया कि डोगा भी यहीं आ रहा है। पर क्यों? इसका जवाब साफ था कि उसे भी इस मुहिम का पता चल गया है और वो इन डाटाज को डिस्ट्रॉय करने आ रहा है। मेरे दिमाग ने उसी समय एक भयानक जाल बुन लिया। ये क्या कर रहे हो दुबई भाई? फिलहाल चुप रहो। मैंने वह केस नंबर बदल दिया, वहाँ पर अपना केस नंबर दर्ज कर दिया। डोगा ने मुझे अपना भाई समझ लिया, जबकि उसका असली भाई कोई और है। ये बात पता चलते ही मैंने एक औरत को डोगा की नकली माँ बना दिया और उस बक्से की कहानी गढ़कर चौधरी की तस्वीर और पत्र का चक्कर चलाकर डोगा को ये मानने पर मजबूर कर दिया कि उसके बाप का कातिल चौधरी है। डोगा चौधरी को मारने गया है, पर उसका रास्ता रोकेंगे सूर्य, भानु और किरण। डोगा का सामने इनमें से एक भी नहीं कर पाएगा। वहाँ भीषण जंग होगी कूड़े, सब मारे जाएंगे। फिर डोगा चौधरी की लाश लेकर यहाँ आएगा तो मैं उसे अपनी गैंग में शामिल होने को कहूँगा। अगर वो मान गया तो ठीक है, वरना हम उसे ख़त्म कर देंगे और तीसरी चिता पर उसे अग्नि मैं दूंगा। सारे दुश्मन एक साथ ख़त्म। हाँ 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 हाँ। तुमने तो कमाल कर दिया भाई। देख, इसे कहते हैं दिमाग। भाई वाह, मान गए दुबई राव तुम्हारे दिमाग को। कौन है अंदर? डोगा। पड़ाक। अब मेरी सुन, ये सच है कि पहले मैं तेरी चाल में फंस गया था, उस औरत को अपनी माँ समझ बैठा था, लेकिन जब मैं उसके पाँव छूने को झुका तो तेरी चाल की पोल खुल गई। उसके पाँव में बिछुआ देखकर मैं चौंक पड़ा, क्योंकि वो औरत एक विधवा थी। अगर वो पागलपन में विधवा हुई थी तो नाते रिश्तेदारों ने उसकी सुहाग की निशानियां उतार दी होनी चाहिए थी। अगर वो पागल थी तो पागल औरत सुहाग की निशानी के रूप में सिर्फ बिछुआ ही नहीं पहनेगी, बल्कि सभी साज श्रृंगार करेगी। बिछुए ने मुझे शक में डाल दिया। मैं अभी उस शक से जूझ ही रहा था कि मैंने उस औरत के पाँव के तलवे पर खून जमा हुआ देखा, जैसे कोई कील उसके पाँव से छुपी हो। एकदम से मेरे जहन में यह विचार घुमा, यह गिरने से लगने वाली चोट का खून नहीं है। मैंने लकड़ियों की बनी सीढ़ी को ध्यान से देखा तो एक कील को बीच रास्ते पर उभरा पाया।
इस कील के यहाँ उभरी होने का कोई औचित्य समझ में नहीं आता, क्योंकि कील दो लकड़ियों को एक साथ ठोकने के लिए इस्तेमाल किया किया जाता है, जबकि यहाँ ऐसा कुछ नहीं है। तो क्या इस औरत को यहाँ से गिरने, गिराने के लिए ही ये कील किसी ने यहाँ लगाई है? क्योंकि इसे लगाने वाला जानता था कि भागते वक्त ये नंगे पाँव होगी। अगर किसी ने ऐसा किया है तो क्यों? निश्चित रूप से वो आदमी दुबई राव ही हो सकता है। यानी कोई ऐसा रह, ऐसा रहस्य है जिसे वो इसकी मौत के साथ ही दफन कर देना चाहता है। तड़ तड़ तड़। और जहाँ बात रहस्य की आ जाए तो वहाँ हर कदम फूक फूक कर रखना और ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। अब मेरे दिमाग में जो प्रश्न उठा वो उसके पागलपन को लेकर था कि वो औरत पागल कहीं इसलिए तो नहीं है कि अगर वो ठीक होती तो उसे मेरे प्रश्नों के जवाब के साथ ये भी बताना पड़ता कि उसने मुझे कहाँ, किस जगह छोड़ा। वो चंबल के बीहड़ों से निकलकर यहाँ कैसे आ गई। इन सब बातों से बचने का एकमात्र रास्ता पागलपन का ढोंग ही हो सकता है। तूने चारा तो अच्छा लगाया था दुबई राव, पर मछली फंसी नहीं। तड़ तड़ तड़। अब देख कि कैसे वो मछली अपराध की दलदल के मगरमच्छों को ख़त्म करती है। एक चिता तो उस औरत की ही जलेगी, बाकी की दोनों चिताएँ मैंने तुम दोनों के लिए ही बनवाई थी। दुबई राव, बचो भाई। तड़ तड़ तड़। वैन गोली किसी तेज़ी से दौड़ी। खुड़े, दौड़ा वैन। चिताई सच चुकी है दुबई राव, कहाँ भागोगे? च्यूम च्यूम। क्योंकि तुम भाग गए तो मैं अग्नि किसे दूँगा? कड़च। वैन में से खुड़े बाहर आ गया। खुड़े, तूने उस वक्त मुझसे पूछा था कि मैंने तुझे गोली क्यों नहीं मारी। तब मैंने तुझे गोली इसलिए नहीं मारी थी क्योंकि कभी कभी वफादार कुत्ते की मौत देखकर स्वामी भी पागल हो जाता है। और तब मुझे तेरे स्वामी दुबई राव से अपने प्रश्नों के उत्तर पूछने थे। अगर मैं तुझे गोली मार देता तो शायद वो मुझे मेरे प्रश्नों के उत्तर आसानी से न देता। पर अब मैं तुझे गोली ज़रूर मारूँगा। धाएँ, आ, क्योंकि अब तेरा स्वामी पागल भी हो जाए तो मुझे तो उसे भी ख़त्म ही करना ही है। दुबई राव ने सीधी खड़ी वैन को अंदर से पूरी ताकत लगाकर डोगा पर गिरा दिया। कड़च, उफ, बुरी तरह चकराया डोगा का दिमाग। फिर खींचकर निकालो इसे बाहर और डाल दो चिता पर। गोली की आसान मौत नहीं दूँगा मैं इसे। लगाओ लकड़ियाँ, इसे चिता पर ही जलाऊँगा। हा हा हा, Doga, I will kill you, I will kill you Doga. गोली चलने वाली थी, पर गोली चलाने की पहल दूसरी जगह से हुई। नहीं, ये हाथ तो डोगा का है। डोगा, अगर मैं मर गया तो तुझे वो केस नंबर पता नहीं चलेगा जो सचमुच तेरे भाई का है। धाएँ, आहा। मगर गोली चली, दुबई की सांस रुकी, डोगा के हाथ ना रुके। धाएँ धाएँ। गोलियाँ तब तक चली जब तक कि दुबई राव का एक भी आदमी जिंदा रहा।
डोगा जाने के लिए पलटा तो चिताओं में धधक रही थी दुबई और खुड़े तथा दूसरे बदमाशों की लाशें भी। वक्त ने मेरे अतीत को कुरेद कर एक बेरहम सवाल के चक्रव्यूह में मुझे फंसाकर मेरे साथ मजाक कर दिया। लेकिन इस हकीकत से मैं इनकार नहीं कर रहा कि शराफत अली यानी मेरे ब्लड व डीएनए सैंपल से किसी न किसी का ब्लड और डीएनए तो मैच किया ही है, जिसे देखकर दुबई चौंक गया था। डोगा इस प्रश्न का उत्तर जानने के लिए बेचैन था। उतना ही बेचैन किरण थी, जिसकी बड़बड़ाहटें डोगा तक पहुँच रही थी। कोई ग्रिल काटकर मेरे कंप्यूटर कक्ष में क्यों घुसा था? कोई ग्रिल काटकर मेरे कंप्यूटर कक्ष में क्यों घुसा था? कौन हो सकता है वो? शायद मेरी उपस्थिति में किसी ने कंप्यूटर को भी छेड़ा हो। मुझे एक बार फिर से शराफत अली उर्फ डोगा के ब्लड सैंपल व डीएनए रिपोर्ट्स को चेक करना होगा। ओहो ओहो, किसी ने इसे बदल दिया है ताकि किसी और से ये रिपोर्ट्स मैच ना होने पाए। और ये काम निश्चित रूप से डोगा का है। इसका मतलब डोगा यहाँ आया था। अब मुझे फिर से सभी डाटाज को डोगा के ब्लड व डीएनए सैंपल से चेक करना होगा। ये ये केस नंबर ब्लिंक कर रहा है और ये केस नंबर तो भैया सूर्या का है। उफ, तो क्या सूर्या भैया ही डोगा हैं? लेकिन ये कैसे हो सकता है? भैया को तो डोगा ने ही बचाया था। तो क्या भैया कभी कभी ऐसा सिर्फ दुनिया को धोखा देने के लिए करते हैं ताकि कोई उन्हें डोगा ना समझे? ओह गॉड, किरण तो पता नहीं क्या क्या सोचे सोचे जा रही थी, मगर डोगा तो वो देख रहा था जिसे देखने की उसने कभी कल्पना भी ना की थी। अगर वो शख्स सूर्य है तो इसका सीधा सा मतलब है कि सूर्य मेरा भाई है, भानु मेरा भाई है, किरण मेरी बहन है और जस्टिस चौधरी वो मेरे पिता। मैं अनाथ नहीं हूँ। हाँ, मैं गटर की पैदाइश नहीं हूँ, मैं कुत्ते का बच्चा नहीं हूँ। अदरक चाचा, जवाब मिल गया मुझे, मैं कुत्ते का बच्चा नहीं हूँ। समाप्त। चलिए दोस्तों, डोगा का ये धुआंधार कॉमिक्स बस इतना ही। मिलते हैं फिर किसी अन्य कॉमिक्स में, तब तक के लिए धन्यवाद। ये कॉमिक्स आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।